जय शनिदेव मित्रों, मैं Sachin Sharma आपका अपने चैनल पर स्वागत करता हूं और शनिदेव से प्रार्थना करता हूं कि आप सभी लोगों को अपना आशीर्वाद प्रदान करें और आप सभी लोगों की मनोकामना पूर्ण करें। मैं आपको नव वर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं देता हूं और परमात्मा से प्रार्थना करता हूं कि आप सभी लोगों के लिए नव वर्ष मंगलमय हो और आपके सारे सपने नव वर्ष में पूर्ण हों। हम इस वीडियो में सिर्फ धनु लग्न के जातकों के लिए जनवरी 2024 कैसा रहेगा सिर्फ उस पर चर्चा करेंगे। जनवरी के महीने में सूर्य, बुध और शुक्र का बहुत ही महत्वपूर्ण गोचर रहेगा। सूर्य का गोचर कुंडली के दूसरे भाव में होगा, बुध और शुक्र का गोचर कुंडली के लग्न भाव में होगा, जिसके कारण इसका महत्व बहुत अधिक हो जाता है। और इस वीडियो में हम चर्चा करेंगे इन सभी महत्वपूर्ण राशि परिवर्तन का आप लोगों के जीवन पर क्या प्रभाव पड़ सकता है। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और सर्वप्रथम चर्चा करते हैं आपके कैरियर संबंधित ये वर्ष का पहला महीना क्या लेकर आया है। 1 से 7 जनवरी तक का समय आपकी कुंडली कुछ इस प्रकार दिखेगी जैसा आप देख रहे हैं। वर्तमान समय में सूर्य और मंगल कुंडली के लग्न भाव में है, राहु और केतु कुंडली के चौथे और दशम भाव में है, शनि आपकी कुंडली के तीसरे भाव में है, गुरु आपकी कुंडली के पंचम भाव में है, बुध और शुक्र कुंडली के बारहवें भाव में है। वर्तमान समय में सूर्य और मंगल की युति कुंडली के लग्न भाव में अर्थात प्रथम भाव में है, जिसके कारण ये समय आपको थोड़ा उग्र बना सकता है, आपके स्वभाव में बदलाव कर सकता है, चिड़चिड़ापन बढ़ सकता है, आपके व्यवहार में इस समय बदलाव होने की संभावना रह सकती है। इस समय आपको छोटी-छोटी बात को लेकर तनाव हो सकता है, मन में क्रोध भी उत्पन्न हो सकता है। सूर्य जो आपकी कुंडली के नवम भाव के स्वामी हैं, इस समय लग्न भाव में होंगे, जिसके कारण ये समय आप लोगों के लिए शुभ रह सकता है। यदि पिछले कुछ समय से आपको आपके भाग्य संबंधित तनाव बना हुआ था, आपके भाग्य के कारण आपके बनते-बनते कार्य रुक जाते थे, तो इस समय वो सभी रुकावटें दूर होती दिखाई देंगी। सूर्य का लग्न भाव में होना ये समय आपको सरकारी विभाग में कुछ ऐसे लोगों से पहचान करवा सकता है जिसके कारण आपको आपके कार्य में लाभ हो, अथवा यदि आप सरकारी नौकरी के लिए प्रयत्न कर रहे हैं तो उसमें भी सकारात्मक फल ये आपको दे सकता है। यदि आप उच्च शिक्षा के लिए प्रयत्नशील हैं, तैयारी कर रहे हैं, तो उसमें भी यहाँ किसी प्रकार का शुभ फल आपको देखने को मिलेगा। किसी प्रकार की अड़चने यदि आपके उच्च शिक्षा को लेकर बनी हुई थी वो दूर होने की संभावना रहेगी। ये समय आपके बिजनेस में भी सकारात्मक फल दे सकता है। सूर्य और मंगल की दृष्टि कुंडली के सप्तम भाव पर होने के कारण ये आपके पार्टनरशिप बिजनेस संबंधित तनाव बढ़ा सकता है। इस समय आपको आपके पार्टनर संबंधित किसी बात का कोई निर्णय जल्दबाजी में नहीं लेना। इस युति का आपके पारिवारिक जीवन पर क्या प्रभाव पड़ेगा और आपके स्वास्थ्य पर इसका क्या प्रभाव पड़ेगा, इस पर हम अपने आगे के सेक्शन में चर्चा करेंगे।
इस समय शुक्र और बुध कुंडली के बारहवें भाव में है, जिसके कारण ये समय बुध जो आपकी कुंडली में कर्म भाव के स्वामी हैं, बारहवें भाव में होने के कारण ये आपको विदेश संबंधित किसी कार्य में किसी प्रकार का लाभ दिलवा सकते हैं। इस समय आपका मन थोड़ा विचलित भी हो सकता है, थोड़ा संभल कर रहें। शुक्र का बारहवें भाव में होना ये आपको किसी प्रकार का कुछ अकस्मात लाभ दिलवा सकता है, क्योंकि शुक्र आपकी कुंडली में छठे भाव के स्वामी हैं। तो शुक्र आपको ऑनलाइन ट्रेडिंग में, ऑनलाइन व्यापार में, इंपोर्ट एक्सपोर्ट के कार्य में, इस प्रकार के कार्य में आपको किसी प्रकार का अकस्मात लाभ ये दे सकता है। इस समय आपको अपने स्वास्थ्य का विशेष ध्यान रखना होगा। गुरु वर्तमान समय में आपकी कुंडली के पंचम भाव में है, जिसके कारण गुरु की दृष्टि कुंडली के नवम भाव, ग्यारहवें भाव और लग्न भाव पर होगी, जैसा आप इन एरो की मदद से देख पा रहे हैं, जिसके कारण ये समय आपको अत्यंत शुभ फल दे सकता है। इस समय आपकी कमाई के स्रोतों में वृद्धि होगी। यदि आप नौकरी कर रहे हैं तो उसके साथ किसी प्रकार का कोई बिजनेस भी करने में सक्षम रहेंगे। ये समय आपको शेयर ट्रेडिंग में भी कुछ लाभ दिलवा सकता है। आप अपने मित्रों के साथ किसी प्रकार का कोई बिजनेस कर रहे हैं तो उसमें स्थिरता आएगी, उसमें सफलता मिलेगी। गुरु की दृष्टि आपकी कुंडली के लाभ भाव पर होने के कारण आपकी मेहनत संबंधित जो लाभ आपको मिलना चाहिए उसमें वृद्धि होगी। पिछले कुछ समय से यदि आप अधिक मेहनत कर रहे थे और उसके अनुसार आपको लाभ नहीं मिल रहा था और यदि आपके प्रमोशन को लेकर भी किसी प्रकार का तनाव बना हुआ था, वो यहाँ दूर होता दिखाई देगा। यदि आपके बिजनेस संबंधित किसी प्रकार का तनाव बना हुआ था, वो भी यहाँ दूर होगा, उसमें सकारात्मक फल आपको मिलेंगे। जो जातक किसी प्रकार के रचनात्मक कार्य में है, मीडिया से जुड़े हैं, यदि आप आर्टिस्ट हैं, कला से जुड़े हैं, तो उसमें भी गुरु द्वारा अत्यंत शुभ फल आपको देखने को मिल सकते हैं। विद्यार्थियों के लिए गुरु का पंचम भाव में होना ये आपको अत्यंत शुभ फल देगा। आपकी एकाग्रता में विकास होगा। आपको किसी भी नए सब्जेक्ट को समझने में सकारात्मक फल मिलेंगे। वर्तमान समय में शनिदेव आपकी कुंडली के तीसरे भाव में है, जहां से शनिदेव की दृष्टि कुंडली के पंचम भाव, नवम भाव और बारहवें भाव पर होगी, जैसा आप इन एरो की मदद से देख पा रहे हैं। आपकी जिम्मेदारियां इस समय बहुत अधिक बढ़ सकती हैं। यदि पिछले कुछ समय से आप कुछ नया कार्य करने का प्रयास कर रहे थे और वो आत्मविश्वास आप नहीं जुटा पा रहे थे उस कार्य को आगे लेकर जाने में, तो ये वो समय रहेगा जब शनिदेव द्वारा आपका आत्मविश्वास बढ़ेगा और शनिदेव द्वारा आपको शनिदेव के शुभ फल मिलेंगे। शनिदेव का आशीर्वाद आने वाले समय में आपके साथ रहेगा। ये समय आपकी यात्राएं आपके कार्य में, आपकी नौकरी में भी बढ़ सकती हैं, जिसके कारण आपके कैरियर में लाभ मिलेगा। यदि आप अपने छोटे भाई बहन के साथ किसी प्रकार का कोई बिजनेस कर रहे हैं तो उसमें स्थिरता आएगी। इस समय आपको अपने सीनियर्स का और अपने पिता का समर्थन प्राप्त होने की संभावना भी बनेगी। ये समय आपकी मेहनत बढ़ेगी, परंतु उसके शुभ परिणाम भी आपके आने वाले वर्षों में मिलेंगे। इस समय आपको कुछ नए अवसर आपके कैरियर में मिलने की संभावना बहुत प्रबल रहेगी।
वर्तमान समय में राहु कुंडली के चौथे भाव में है, जहां से राहु की दृष्टि कुंडली के अष्टम भाव, दशम भाव और बारहवें भाव पर होगी। राहु का चौथे भाव में होना ये आपको आपके जन्म स्थान पर तनाव बढ़ा सकता है। राहु का चौथे भाव में होना ये आपको आपके जन्म स्थान से दूर लेकर भी जा सकता है, अर्थात आपकी नौकरी में ट्रांसफर मिल सकती है। राहु का चौथे भाव में होना ये आपको विदेश संबंधित यात्रा भी करवा सकता है अथवा विदेश में नौकरी की संभावना इस समय बढ़ सकती है। केतु का दशम भाव में होना ये आपका मन आपके कामकाज से थोड़ा भटका सकता है, अर्थात आपकी प्रवृत्ति नौकरी बदलने की कर सकती है, जिसके कारण आपके कैरियर में स्थिरता समाप्त हो सकती है। नौकरी बदलने से पूर्व उस पर आपने दो बार विचार अवश्य करना है। राहु की दृष्टि कुंडली के बारहवें भाव पर होने के कारण आपको विदेश यात्रा होने की संभावना रहेगी अथवा आपकी नौकरी आपके जन्म स्थान से दूर लगने अथवा कुछ समय के लिए आपको अपने घर से दूर जाने भी इस समय पड़ सकता है। इस प्रकार की संभावनाएं बन सकती हैं। आठ से चौदह जनवरी तक का समय आपकी कुंडली कुछ इस प्रकार दिखेगी जैसा आप देख रहे हैं। इस समय बुध का गोचर कुंडली के लग्न भाव में होगा, जिसके कारण बुध, सूर्य और मंगल की युति कुंडली के लग्न भाव में बनेगी। इस समय आपको आपके पार्टनरशिप बिजनेस को लेकर बहुत अधिक सावधान रहना होगा, अन्यथा ये समय आपको आपके पार्टनरशिप बिजनेस में बहुत अधिक हानि पहुंचा सकता है। ये समय आप क्रोध में आकर अथवा जल्दबाजी में आकर किसी प्रकार का कोई भी निर्णय अपने पार्टनरशिप बिजनेस संबंधित ना लें, आपके लिए उचित रहेगा। ये समय आपको तुरंत उत्तेजित कर सकता है, जिसके कारण मानसिक तनाव बढ़ने की संभावना बन सकती है। पंद्रह से अठारह जनवरी तक का समय आपकी कुंडली को जिस प्रकार दिखेगी जैसा आप देख रहे हैं, इस समय सूर्य का गोचर कुंडली के दूसरे भाव में होगा, जिसके कारण यह समय आपको समृद्धिशाली बना सकता है, लेकिन यह तभी होगा जब आप धार्मिक विचार रखते हैं, अन्यथा इस भाव में स्थित सूर्य धन संचय में भी परेशानी बना सकता है, अर्थात आपकी सेविंग्स को लेकर थोड़ा तनाव बढ़ा सकता है। दूसरे भाव में सूर्य आपको भिन्न भिन्न कार्यों में ज्ञानी बना सकता है, अर्थात आपका ज्ञान कई प्रकार के कार्य में बढ़ सकता है, जिसके कारण आप आत्मनिर्भर हो सकते हैं और दूसरों की मदद करने में भी आप सक्षम रह सकते हैं। इस समय आपको सरकारी विभाग द्वारा किसी प्रकार का लाभ हो सकता है। यदि आप धातु के व्यापार से जुड़े हैं तो ये समय आपको किसी प्रकार का अकस्मात लाभ भी दिलवा सकता है। ये समय आपके खान पान को लेकर थोड़ी चिंता का कारण भी बन सकता है, जिस पर हम अपने स्वास्थ्य संबंधित सेक्शन में आगे चर्चा करेंगे। सूर्य के इस गोचर के कारण आपके पार्टनरशिप बिजनेस संबंधित तनाव में थोड़ी कमी देखने को मिलेगी। उन्नीस से इकतीस जनवरी तक का समय आपकी कुंडली कुछ इस प्रकार दिखेगी जैसा आप देख रहे हैं। इस समय शुक्र का गोचर आपकी कुंडली के लग्न भाव में होगा और शुक्र आपकी कुंडली के छठे भाव के स्वामी हैं, जिसके कारण ये समय थोड़ा मानसिक तनाव बढ़ा सकता है। इस समय आपकी मेहनत अनुसार जो लाभ मिलना चाहिए उसमें वृद्धि होगी। मित्रों के साथ किसी कार्य में उन्नति मिलने की संभावना बनेगी, परंतु किसी प्रकार के कंपटीशन में ये समय थोड़ा विलंब कर सकता है, किसी प्रकार की रुकावटें भी ये डाल सकता है।
आइए आगे बढ़ते हैं, अब चर्चा करते हैं आपके स्वास्थ्य संबंधित वर्ष का पहला महीना क्या लेकर आया है। शुक्र और बुध 16 जनवरी तक आपकी कुंडली के 12वें भाव में होंगे, जिसके कारण ये समय ऐसे जातकों को थोड़ा परेशान कर सकता है जिन्हें नींद आने में समस्या है। यदि आपको किसी प्रकार का कोई मानसिक रोग है, माइग्रेन जैसी समस्या रहती है, तो ये समय आपको थोड़ी समस्या में डाल सकता है। इस समय आप मेडिटेशन अवश्य करें। सूर्य का गोचर 15 जनवरी से कुंडली के दूसरे भाव में होगा, जिसके कारण आंखों से संबंधित कोई समस्या बढ़ सकती है। आपको क्या उपाय करने हैं मैंने उपाय सेक्शन में बताए हैं, आप वो अवश्य करें, आपको लाभ मिलेगा। 13 से 16 जनवरी को आपको पेट से संबंधित कोई रोग अधिक परेशान कर सकता है। चलिए आगे बढ़ते हैं, अब चर्चा करते हैं आपके वित्त संबंधित वर्ष का पहला महीना क्या लेकर आया है। शनि जो आपकी कुंडली के दूसरे भाव के स्वामी हैं, इस समय अपनी मूल त्रिकोण राशि में आपकी कुंडली के तीसरे भाव में है, जिसके कारण आने वाला समय आपके वित्त संबंधित तनाव दूर करेगा, आपके वित्त में स्थिरता लेकर आएगा। जनवरी के महीने में आपको 9 से 17 जनवरी तक थोड़ा सतर्क रहना होगा। इस समय आपके खर्चे बहुत अधिक बढ़ सकते हैं। इस समय आपके खर्चे आपके स्वास्थ्य को लेकर हो सकते हैं अथवा किसी प्रकार का कोई ऐसा अनावश्यक खर्चा आपका बढ़ सकता है जिसकी कल्पना आपने ना की हो, जिसके कारण आपका मंथली बजट बिगड़ने की संभावना भी बन सकती है। 17 जनवरी के बाद का समय आपके व्यर्थ के खर्चों में कमी आएगी और सेविंग्स में वृद्धि होगी। 19 से 22 जनवरी का समय किसी प्रकार का अकस्मात लाभ आपको मिलने की संभावना रहेगी। 11 से 13 जनवरी का समय आपके खर्चे बहुत अधिक बढ़ सकते हैं, इस समय थोड़ा सतर्क रहें। आइए अब आगे बढ़ते हैं, चर्चा करते हैं आपके प्रेम और रोमांस संबंधित जनवरी का महीना कैसा रहेगा। वर्तमान समय में गुरु आपकी कुंडली के पंचम भाव में है, जिसके कारण ये समय आपके रोमांस जीवन के लिए सकारात्मक समय रहेगा। अपितु शुक्र जो रोमांस का कारक है, 16 जनवरी तक कुंडली के 12वें भाव में होने के कारण ये आपके रोमांस जीवन में किसी प्रकार का तनाव अथवा किसी प्रकार का मनमुटाव आपके बीच करवा सकते हैं। आपके रिश्तों को लेकर फूट भी पड़ सकती है। जो जातक सिंगल हैं उनके लिए 12 से 18 जनवरी का समय किसी प्रकार का लाभ देखने को मिलेगा, सकारात्मक समय रहेगा। वो किसी प्रकार के संबंधों में भी इस समय पड़ सकते हैं। किसी ऐसे से मुलाकात आपकी हो सकती है जो आपकी जैसी सोच रखता हो। आइए आगे बढ़ते हैं, अब चर्चा करते हैं आपके परिवार संबंधित ये महीना क्या लेकर आया है। जनवरी का महीना आपके वैवाहिक जीवन संबंधित उतना सकारात्मक समय नहीं है। सूर्य और मंगल की युति कुंडली के लग्न भाव में 16 जनवरी तक रहेगी और मंगल लग्न भाव में जनवरी के महीने में होंगे, जिसके कारण ये समय आपके वैवाहिक जीवन में तकरार बहुत अधिक बढ़ा सकता है। आपको छोटी-छोटी बात को लेकर घर में तनाव बढ़ सकता है। इस समय आपको बहसबाजी से बचना होगा, अन्यथा ये समय आपके रिश्तों में दरार भी उत्पन्न कर सकता है। 18 से 24 जनवरी तक का समय आपके पिता के साथ संबंधों को लेकर भी घर में चिंता बढ़ सकती है। आपके पिता के स्वास्थ्य को लेकर भी घर में चिंता बढ़ने की संभावना बनेगी।
वर्तमान समय में राहु कुंडली के चौथे भाव में है, जिसके कारण आपकी माता के साथ संबंधों में तनाव बढ़ सकता है। ये समय आपकी माता के स्वास्थ्य को लेकर भी घर में चिंता बनती दिखाई देगी। गुरु का पंचम भाव में होना ये आपके बच्चों के साथ संबंधों में सुधार करेगा। किसी प्रकार का तनाव यदि आपके बच्चों के साथ पिछले कुछ महीनों से बना हुआ था वो धीरे धीरे समाप्त होने की संभावना यहाँ रहेगी। अब चर्चा करते हैं कि जनवरी के महीने में किस रंग के वस्त्र आपको नहीं धारण कर रहे हैं और किस रंग के वस्त्र धारण करने से आपको लाभ मिल सकता है। इस महीने में आप लाल रंग और हरे रंग के वस्त्रों को ना धारण करें। आप कोशिश कीजिए हरे रंग के वस्त्र अपने कार्यस्थान पर ना पहनकर जाएं। इस महीने में आप गहरे नीले और पीले रंग के वस्त्र धारण कर सकते हैं। 3 से 5 जनवरी और 25 से 28 जनवरी को आप सफ़ेद वस्त्र धारण कर सकते हैं या आपके मन में शांति की अनुभूति प्रदान करेंगे। अब चर्चा करते हैं उन महत्वपूर्ण उपायों की जिन्हें जनवरी के महीने में करने से आपको लाभ प्राप्त होगा। आप लाल रंग के वस्त्र का दान मंगलवार के दिन अवश्य करें। आप गाय या चींटियों को गुड़ या गेहूं के आटे से बनी गोलियां अवश्य खिलाएं। अपने दाहिने हाथ की अंगूठी पर तांबे की अंगूठी पहनकर रखें। आप राहु के बीज मंत्र का जाप रोज सूर्यास्त के बाद 108 बार करें, जो है ओम ब्राम ब्रीम ब्रोम सहरावे नमः। सूर्यास्त के बाद आपने कुत्तों को रोटी अवश्य खिलानी है। जिन जातकों का विवाह नहीं हो पा रहा है उन्हें 9 जनवरी और 23 जनवरी को प्रदोष व्रत करना है। इस दिन आप सूर्य उदय होने से पूर्व उठें, स्नान करें, शिव मंदिर जाएं, वहां बैठकर आपने 108 बार ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप आपने करना है। इस दिन आप शिव चालीसा पढ़ें, छोटी कन्याओं को भोजन खिलाएं, इससे आपकी मनोकामना पूर्ण होगी। विवाह आदि में जो भी अड़चने आप फेस कर रहे हैं वो आपकी दूर होती दिखाई देंगी। तो ये थे वो महत्वपूर्ण उपाय जिन्हें जनवरी के महीने में करने से आपको लाभ प्राप्त होगा। तो ये था धनु लग्न के जातकों के लिए वर्ष का पहला महीना अर्थात जनवरी कैसा रहेगा। शनिदेव आप सभी लोगों पर अपना आशीर्वाद बनाकर रखें। धन्यवाद।